रादे रादे आज मैंने ऐसी अनुखी रेस्पी बनाई दोस्तो जिसे देखते ही आपके मुँँ में पान ही आ जाएगा तो यहां पर यकिन करें दोस्तो बिलकुर रेस्टरंट डहबल स्टाइल में बनाएंगे और बहुत ही बड़िया बनेगी और इसे हम बिना प्याज ल देता जाए कि कौन-कौन जूड़ा है और बहुती स्वादिश्ट और टेश्टी सबजी बनाने के लिए घर के समानों से ही बनके त्यार हो जाती है तो आप मुझे बताते जाएगा कौन-कौन जूड़ा है जैसे कि मैं आपको कह रही हूं तो चलिए वीडियो को हम सुरू तो चलिये के जैसे कि आफ देख रहें और में दो ट्यमाटे लिए थे एक मैंने हशा लाल मिर्च लिया है आप इसके जगे कुस्मिरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं और एक मैंने इंच का अज्रक का टुकडा लिया था और यहांपर थोड़े से काजू डाल ले थे तो यहां पर सभी चीजों को हमें उबालना है तो यहां पर सौफ होने तक उबालने ना है क्योंकि यहां पर आपको मैं बहुत ही बढ़ी असान तरीका बतारें दोस्तों जब भी आप कोई नई रैस्पी बनाते हैं बिना प्याज रहसन के तो हम टुमाटर को इस तरह इसे उबाल के बनाते हैं और मिर्च को तो बहुत ही बढ़ी रैस्पी बनके त्यार होती है यहां पर मैं हर रोज नहीं नहीं कुछ करती हूं कि आपको अलग-अलग तरीके से सिखाऊं और तो यहां पर वीडियो पसंद आता जाए तो लाइक शेर कमेंट करते रहेगा तो हम आपको दिखा देती हूं पेश बनके कैसे त्यार होगा यहां पर लाइब वीडियो है आपको पेश ब सकते हैं तो यहां पर मैंने इस तरह कि clarify कर लिए आप देख सकते हैं कितनाflies अवत ज़िआ कर में कित्यार रही कि स्ट्राइंब से त्याद होगी तो चलिए और अम ने यहां पर गैस इस लाई है तो यहां पर हमें गैस को स्टाट कर रही हूं और यहां पर मैंने मतर ली थी पेहने में बता देते हूं इससे पानी डाला था इस तरह से पानी डाला और इसमें फोड़ी सी चीनी और नमक डाल देंगे इससे मटटर गरम बनेकर पानी नक्सी दमाब तो यहां पर update है तो यहां पर अब मैंने पैन में रख दिया है अब यहां पर मैं 2 चमच तेल डाल लीए हूं जैसे कि आप देख रहे हैं बहुत ही कम तेल में बनाएंगे ऐसा नहीं कि बहुत जादा तेल डालेंगे और क्या करना है यहां पर आप इस तरीके से पनीर को फ्राइब करके बनाते हैं काटके नहीं करिएगा इस तरह से जैसे मैं आपको दिखा रही हूं बस इस तरह से करेंगे तो हलका हलका light color होने तक फ्राइड करना है बिल्कुल भी आप इसको बिल्कुल भी ऐसा नहीं करिये जैना जब हम फ्राइ कर लेंगे और एक र qualities त CTLC हम पानी में डाल देना तो यहां साबस कुछी हम पनीन को फ्राइं करेंगे करका कर दके करते हैं 15 आप अब इंद reader by अधर मैं आप देखिरोंगे इदर हमारा केल गरम हो गया है और यहां पर में आज हम दिना प्याज लेशन के बना रहे हैं तो यहां पर एक चमच यहां पर मैं देशी घी का भी यूज करूंगी देशी घी डाले से बहुत ही बढ़ी अस्वाद आएगा कुछिस करेगा देशी घी आप इसको दो टुकड़े करके डाल देए एक बड़ी लाइची लिए आप यह छोटी लाइची भी ले सकते हैं और एक छोटा सा मैंने दाल चीनी का तुकड़ा लिया है तीन चार मैंने मिर्च लिया है काली मिर्च सोना जी रादे-रादे मैं ठीक हूँ रूपर मनोजी तो यहां पर मैंने जो इलाइची लिया है और इस तरह से मैं डाल ली हूँ आप बड़ी है छोटी एक डाल सकते हैं तो मैंने बड़ी डाल दी थी इसको नहीं डालूँगे तो चलिए यह हलका सा घुनना है इसमें बहुत ही बड़ी फ्लेवर आता है जब तक यह भूने नहीं अच्छे से इसको भूल लेना है यहां मैंने जीरे का यूज नहीं किया है आप डालना चाहते हैं तो दाल सकते हैं मैं यहां जीरा नहीं डाल लएए और दोस्तों अगर आप हमारे बस्तर पे नहीं जु तो मैं चलिए अपको दले चलती हूं तो पहले हमें एक मसाला त्यार करना है तो यहां मैंने एक बाउल लिया इसमें थोड़ा सा पानी लिया जैसे कि आप देख रहे हैं और यहां पर हमने कुछ मसाले लिये आजर छोटा चम्मच हल्दी लिया है और आजर छोटा चम्मच यहां पे मैंने काला नमक लिया है तो यहां पे काला नमक को बाद में भी ढाल सकते हैं और हीन लिये हीन को मैं इधर डालूंगी और लिया कि च्मीरी नान में चलिए थोड़े यह लैंगे क्योंकि आ आपने देखा हमारा उसी से बहुत बढ़िया क्लेर आ रहा है तो मैं और तीखी खाना चाहते हैं तो यहां पर तीखी का यूज कर सकते हैं अब यहां पर हमने एक तमच कर्म सोरी धन्या पॉडर लिया है तो यह घर के समानों से ही बनके त्यार हो जाता है इसमें बहुत जादा मसाल में ढूलेंगे और इसका त्यार हो है स्दिय खोल कर लेंगे तुर्ट शे आना हिसे मसाल हमारा त्यार हो है को जादा कर सकते हैं दोस्तों मैं हमिशा कहती हूं जितना आपको पसंद है आप उस हिसाब से कर सकते हैं और अब यहां पर हमने जो पनीर को फ्राई करके रखा था इसे भी हमें काट लेना तो यहां में पनीर के इस तरह से आप देखे रहोंगे तो यहां पर अपने हिसाब से कर सकते हैं कितने बड़े छोटे पीस काट करने है तो गरम पानी में डालने से क्या होता है पनीर अगर हम जैसे फ्राई करते हैं गरम पानी में डाल देते हैं तो पनीर सौफ्ट हो जाता है अगर हम पनीर को गरम पानी में नहीं डालेंगे तो वो खिचा-खिचा सा आप कई बर बनाते होंगे तलते होंगे तो खिचा-खिचासा लगता है वो swiftness नहीं आती है sawfness के लिए आप पनीर को जुरूर इस तरह से गरम पानी में फ्राई करने के बाद जरूर डालिएगा तो यहां मैंने इस तरह से पीस भी काट के रख लिए हैं जैसे आप देख रहे हैं छोटे बड़े वो आपकी पसंद है आप कैसा खाना चाहते हैं तो यहां मारी सारी प्यारी हो चुकी है तो अब हम गैस की तरफ चलना है तो यहां पर हर चीज छोटी छोटी पॉइंट बताना जरूरी है कि आप कैसे बनाए तो चलिए तो यहां हम गैस की तरफ आ चुके हैं तो दोस्तो लाइप तो बहुत कम भड़े हैं जैसे आप देख रहे हैं वीडियो बनाने में बिल्कुल नहीं मज़ा आता है पता है आप लोग आज के लिए नौटिफिकिशन भी नहीं जाती है क्या बात है और ना मुझे कोई इसमें बताता है हल करता है मेरी तो जैसे कि अब मैं यहां गैस को स्टार्ट कर रही हूं और जो मैंने हींग रखी थी दो पिंच मैं हींग को डाल देती हूं चलिए अब यहां पर मैं इसको थोड़ा सा मेरा तेल ठंड़ा हो गया था न देखा था मैं इसको हलका सब भूल लेती हूं पहले यहां रेखा जीवी आ चुकी है चुके तो यहां पर मुझे कमेंट भी नहीं दिखाई देथे हैं कोमल जी सोना जी आज का बर्त होगा हां जी मेरा बर्त है हां जी मैंने बंग दिया सब्स अभी यहां पर जैसे भून जाएंगे बस तो मैंने चोड़ा साप तेज में फटा काम करेंगे इसके बाद क्या करना एं या जो हमने मसाला बेना रखा था पाशा सा पानी में घ।कर दाल menghe लिए लिव यौनके में हमने पाशे संब्सक्राइद करें दो डाल देशान अब यहां पर मैंने तो यह पेस्ट बनाते रख्था है इस पेस्ट को डाल जूंगी टुमाटर का काजू का और लाल मिक्षी का यह सारा पेस्ट में डाल ज़िए हूं और इसे भी हमें भुनना है टुमाटर हमारा पहले से उबलवा है पका हुआ है तो इसे बहुत जादा नहीं भुनेंगे तो यहां पर इसे अच्छे से मिला आ रही हूं आप देख रहोंगे इस तरह से आ पाल है को हुआ है है और हम तीन से चार मिनित भुनेंगे चलिए में जार को ढोलेती हूं इसी को पानी डाल दूंगी इसमें तो घर के समानों से ही बहुत ही बड़िया टेश्टी रेक्टी बनेगी दोस्तों अगर तो यहां पर बस हमें इसे तरह से भूल लेना बहुत जादा पकाने की जरुवत नहीं है अब यहां पर मैंने दाल लिए हूं इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है थोड़ा खटासा और टैंगी टैंगी साब बनाएंगे जब पता लगेगा और यकीन करिए दोस्तों जब मैं एक छोटी थी अपनी बुवा के घर गई थी उन्होंने मुझे बिना प्याज लेसिन के बना की खिल अगर इसमें आपको तेल छोटने तक पकाना है तो सिर्फ दो से तीम मिनट ढ़के पका सकते हैं पर मैं यहाँ ज्यादा नहीं ढ़कूंगी यहाँ पर इस तरह सब जखके पका लिजएगा बीच बीच में चलाते रहे हैं क्योंकि हमने काजू डाला है काजू से नीचे लग जाती है यहाँ पर यहाँ पर वर्षा जी आ चुकी है और बस अब हमें क्या करना है यहाँ हमने जो मटल ही थी मटल को हम डालेंगे मटल हमारी सॉक हो सकी थी क्योंकि यहां मटल डालेंगे इस तरह से और इसे हमें 2-3 मिनट पकाना है अच्छे से तो मटल आप अपने इसाब से और जादा भी डाल सकते हैं क्योंकि मैं कम लोगों के लिए बना रही हूं क्योंकि मुझे मटल कम पसंद है तो थोड़ी से मटल डालिए 200 ग्राम आपने देखा पूरा पनील लिया है इस तरह से और यहां पर हम कस्टूरी मैथी डालेंगे कस्टूरी मैथी को मैंने हल्का सब भूल लिया था आज हमारे साथ रिता जी भी आई है राधे राधे तो यहां पर कस्टूरी मैथी यहां पर हमने डाल भी है कस्टूरी मैथी अभी कई चीज़े जानी है और अभी रेस्पी को पूरा देखेंगे जब यह आपको समझ में आएगा और इसे अच्छे से मिलाते रहेंगे क्योंकि काजू डालने से क्या होता है दोस्तों यहां पर नीचे लग अगर जाए महले हैं तो जो इसके अगर आब मुझे काश्मीन इमिट्ट कर दीजेगा तो मैं इसके क्शूमीर इमिच्स कैसे बनाई जाती है जोएयं आपको पता है कि सस्टे में 20-30 रुपे किलो आरी है बहुत ज़्यादा सस्ते में बनके त्यार होती है तो अगर आप कहेंगे तो मैं सिखा दूँगी जब यहाँ पर आपकी मटर सॉफ्ट हो जाए तो यह ध्यान रगना है क्योंकि मेरी मटर उबली हुई थी मैंने आपको कर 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 के दिखाया था जब आपकी यहाँ पर मटर सॉफ्ट हो जाए या तो बाल के ले सकते हैं या कच्ची भी डाल सकते हैं वो आपकी इच्छा है क्योंकि मटर पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है क्योंकि गरम पानी में आप कर के रखेंगे तो भी सॉफ्ट हो जाती है तो चलिए और मैंने यहां घी का कम यूज किया आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं मैं बहुत कम घी का यूज कराया च्योंकि स्वेरे भी हमारी आलू की सब्जी थी वो हो गई थी अब यहां पर हमने जो पनीर को रखा था पनी डाल देंगे तो यहां मेरा इस तरह से मैं खलका सा और पनीर को डालने के बाद हमें बहुत ज्यादा नहीं पकाना होता है दो से तीन मिनटी पकाना होता है आप अब को पता है सुबरा जी रादे रादिश यहां मैंने आप देख जोंगे अभी ग्रेवी इसमें मैंने पानी नहीं डाला था बस मैं हलका साही पानी डालूँगे बस आप पानी पहले भी डाल सकते हैं बाद में भी डाल सकते हैं वह आपकी इच्छा ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि पनीर हम पकाते हैं आप सबको पता है थोड़ी सी देर जब ठंडा हो जाता है पकाना ही पड़ता है तो यहां बस इस तरह से मैं को गाड़ा गाड़ा नहीं कर रही हूं तो यहां पर लास में आप गरम असार भी डाल सकते हैं हाँ डाल सकते हैं इसमें क्रीम डाल सकते हैं अभी में क्रीम डालूंगी यहां पर मैंने घर की मलाजी रख्यों हुई है वैसे प्याज अगर डालना लेस्न खाना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं क तो आज इस पी उन सब के लिए जो बिना प्याज लेसन के लिए सीखना चाहते हैं तो यह जैन एस्पी है अब जब यहां पर सब यह आप देखे रहोंगे कितनी गाड़ा हो चुका है थोड़ा सहरा दन्या डालेंगे मैं आपको दिखाती हूँ कितनी बढ़िया बनी है और कितनी गाड़ी है मैंने क्योंकि पानी बहुत कम डाला है तो यह मैं इसको दिखाती हूँ आपको बिल्कुल आप देख सकते हैं इसका कलर भी देख सकते हैं कुछ आपके सामने कलर नहीं डाला है कुछ नहीं करा जो भी लाइप में बनता आपके स आप कितनी बढ़त कं दिखाई के रहा है तो आप सकते हैं कितनी बढ़त ज्लाइद बनती और बिल्कुल सी बनाये बहुत कम इंसालों पर देख रहा है और स्जावा पनी का यूज करते हूं जूश्व करते हूं चल आम इसको शर्फ कने का चरीका बताती हूं, अभी इसमें अब बहुत बड़ी तरीका बता रहों ना चाहते हूं मिलाहीं यहां पे ढॉल सकते हैं नहीं तो शर्फ समय को हमञा है थेंकु तो हम यहां पर में आपको दिखा रही हूं कि इधर में ले चलती हूं आपको फटा-फटे है आपको शर्ब कैसे करना वो भी आना चाहिए है कई बाद हम सबको आता है फिर भी कई बाद है जाता है तो मैं आपको दिखा यहां बटन लख लिए अब यहां पर मैं सब्जी को सब करके दिखाती हूँ आप चाहें तो इसमें उपर से क्रीम डाल सकते हैं पर मैंने नहीं डाली है अब ही मैं लास में डालूँ यह क्योंकि सजा के देने में अच्छा लगता है गर्म गर्म तो आप देख सकते हैं कितनी बड़ीया बड़ीया कलर आया है ऐसा नहीं कि मैं लाइप में जो बनता वह आपके सामने ही होता है दूस्तों और इतनी जितनी वनिया सब्जी आप निखाय जाती है तो यहां पर मैंने इस तरह से कर दिया है मैं फटा फट सबसको सजाने का तरीका भी बता दूँं कि यहां मैंने थोड़ी से पहले तो अगर आपको किसी को अच्छा लगता है तो थोड़ा सा धन्या डालनी राद पा यस तरह से और थोड़ी सी हापे हम कि करीम डालेंगे período करें एमिकर थोड़ से क्रीम डालेंगे क्योंकर सजाने का अशल सतर। विक्षेश ही नहीं नियुक्ते के युद्त मिसापने क्षाय को अश्कृ मिदे के हिए इसके बीचलंग अब क्रमांवार्म थे और थोड़े से मैंने यहाँ काजू फ्राई करके रखे में आप देखे रहोंगे इस तरह से हम महमानों को इस तरह से सजा के खिलाते हैं दोस्तों तो बहुत रीच सबजी बन जाती है बिल्कुल सीम्पल सी असान सी सबजी को भी हम भूत ही बड़िया से बना सकते हैं और दि सब्सक्राइब और बेल बटन को जो रूपैस कीजेगा यहां देख सकते हैं कितनी यमी सब्सक्राइब हो चुकी है मैं चलिए स्टीज पत्ते को हटा देती हैं यह रोनक खराब कर रहा है तो देख सकते हैं चुटी गर्मा गर्म में हमने मलाई डालिया और बहुत ही बर्शाद जी क्या कह रही हैं हां बर्शाद जी बस मेरा मन तो करता है पतानी में क्या कैसी खादूं किती वीडियो मना लूँ पर बस वही है अच्कल फेस्बुक वालों ने गड़वर कर रखिये मुझे काम करना बहुत अच्छा लगता है हां जी रुपमनोच जी रुप इनका नाम थोड़ा से ऐसा है और मैं देख लेती हूँ क्योंकि इसमें नाम आज करना बहुत कमार है मेरा फॉन भी खोड़ चुका एक कुमर जी है बस पाल कुमार जी करते हैं वेरी नाइस लिकरे हैं पाल जी थैंक यू तो चलिए आज कर वीडियो में यही खतम करते हैं कल फिर एक नई रेस्पी के साथ मिलेंगे तब तक के लिए सबको बाई बाई और